Hello friends, tasty cooking with Panna में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम आलू मटर की ग्रेवी वाली सब्ज़ी और पूरी बनाएँगे। सब्ज़ी बनाने का तरीका एकदम अलग और एकदम यूनिक है। साथ में आटे की पूरी बनाने का भी जो तरीका है वो एकदम अलग सा और एकदम नया है। तो आप इस तरीके से अगर आलू पूरी की सब्ज़ी बनाएँगे तो आप आलू पूरी की सब्ज़ी खाते ही रह जाए, ऐसी बनने वाली है। तो चलिए फिर बनाने की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाने वाले हैं पूरी के लिए आटा। तो उसके लिए हम दो कप गेहूँ का आटा लेंगे, जिसे हम रोटियाँ बनाते हैं वो। इसके अंदर हम चार चम्मच मैदा डाल देंगे, आधा चम्मच ही नमक डाल देंगे, दो चम्मच तेल डाल के अच्छे से इसका मोइन लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस पूड़ी में आप अगर इस तरीके से मैदा डाल के बनाएँगे तो आपकी जो पूड़ी है वो एकदम सॉफ्ट भी बनेगी और एकदम काली नहीं पड़ेगी और एकदम वाइट सी रहेगी। तो है ना फ्रेंड्स, एकदम नया और एकदम यूनिक तरीका। इस तरीके से आप अगर पूरी बनाएँगे तो जो आटे की पूरी बनाते हैं उस टाइम पे आटे की पूरी थोड़ी सी काली काली दिखती है, ऐसी बिल्कुल भी नहीं दिखेगी। थोड़ा थोड़ा करके आपको पानी डालना है और आटा गूँथ के तैयार कर लेना है। और आपको पता ही होगा कि पूरी का आटा है वो थोड़ा सा हार्ड ही होता है, ज़्यादा सॉफ्ट आटा मत गूँथिएगा। तो चलिए फिर आटा हमने गूँथ के तैयार कर लिया है। इसको ढक के हम 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। तो ये करना बहुत ही ज़रूरी है। तब तक हम सब्जी के लिए मसाला तैयार कर लेंगे। यहाँ पे हम लेंगे एक चम्मच जीरा, दो चम्मच सूखा धनिया, एक चम्मच सौंफ, दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग लेंगे, दो काली मिर्ची लेंगे और एक हरी मिर्च लेंगे। सारी चीज़ों को हम तवे पे डाल के थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। तो इस तरीके से हम मसालों को रोस्ट करेंगे तो मसालों में जो नमी रहती है वो चली जाएगी और भुने हुए मसालों का जो स्वाद है वो सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा आता है। मसालों को भून के हम सीधा मिक्सी में ले लेंगे, साथ में लेंगे थोड़ा सा हरा धनिया, अदरक का टुकड़ा ले लेंगे, आधा चम्मच ही नमक डालेंगे, एक चौथाई चम्मच ही हम अजवाइन डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच ही हल्दी पाउडर, थोड़ा सा ही हम पानी डाल के सभी मसालों को पीस के इसकी प्यूरी बना लेंगे। इस प्यूरी को बना के अभी के लिए तो हम साइड पे रखेंगे। उसी तवे में हम दो से तीन चम्मच तेल डाल देंगे और 300 ग्राम आलू को मैंने इस तरीके से धो के चॉप करके ले लिया है। तो इसको मैंने छिलके हटा के लिए है, आप चाहे तो छिलके के साथ भी ले सकते हैं। तो आलूओं को हमें तेल के साथ अच्छे से भूनना है। जब तक आलू एकदम सॉफ्ट ना हो जाए, यानी कि अच्छे से पक ना जाए, तब तक हम आलू को सेक लेंगे। तो इस तरीके से हमें करने में चार से पाँच मिनट का समय लग सकता है और इस तरीके से आलू एकदम मैश हो जाए वैसे पकने चाहिए। तो जैसे ही आलू पक जाए उसके बाद हम लेंगे आधा कप ही मूंगफली। तो मैंने यहाँ पे मूंगफली को ओवरनाइट के लिए भिगो के लिया है। अगर आपके पास मूंगफली हो जो ताज़ा आती है वो, तो उसके दाने भी आप ले सकते हैं।
और एक कप ही हम मटर लेंगे। आलू और मटर की इस सब्ज़ी में आपको मूंगफली के दाने डालना ऑप्शनल है। अगर आपको पसंद है तो ज़रूर से डालें, इससे स्वाद बहुत अच्छा आता है, वरना स्किप भी कर सकते हैं। अब हम एक चौथाई चम्मच ही नमक डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच ही हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच ही यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और इतना ही हम गरम मसाला डाल देंगे। तो नॉर्मल मसाले डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जब आलू पक जाए उसके बाद ही आपको मटर और ये मूंगफली के दाने डालने हैं। इस तरीके से तैयार करने के बाद हम इसमें तड़का लगाएँगे। दूसरी कढ़ाई में आधा कप तेल डाल देंगे, दो सूखी लाल मिर्च डालेंगे, दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे, तेज़पत्ता डालेंगे और एक बड़ी इलायची डाल देंगे। साथ में ही एक चम्मच राई डालेंगे, आधा चम्मच ही ज़ीरा और एक चौथाई चम्मच ही अजवाइन डाल देनी है। तो आलू की सब्ज़ी है तो आपको अजवाइन का यूज़ करना है। अगर आप हींग डालना चाहते हैं तो हींग भी डाल सकते हैं। अब हम दो टमाटर को चॉप करके डाल देंगे और टमाटर जल्दी से पक जाए और गल जाए उसके लिए थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे साथ में ही। अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए ढक के पकाएँगे। जब एक से डेढ़ मिनट हो जाए और टमाटर है वो अच्छे से गल जाए तो उसको हम एक बार चला लेंगे। अब हमने जो मसाला बना के तैयार करके रखा था वो मसाला है उसको हम इसमें डाल देना है। तो इस मसाले में हमने सारे ही मसाले सूखे जो थे वो भी डाल दिए हैं। तो अभी के लिए हमें इसमें मसाला डालना नहीं है कोई भी। थोड़ा सा मिक्सी में पानी लेके अच्छे से डाल देना है ताकि हमारा जो मिक्सी वाला मसाला है वो भी वेस्ट ना हो पाए। अब हम ढक्कन बंद करके मसालों को भी एक से डेढ़ मिनट के लिए पका लेंगे। एक से डेढ़ मिनट के बाद आप देखेंगे कि मसाले अच्छे से पक गए हैं और तेल सारा ऊपर आ गया है। तो हमारे मसाले इस तरीके से अच्छे से पकाएंगे तो सब्जी का स्वाद और भी अच्छा आने वाला है फ्रेंड्स। अब हमने जो आलू और मटर को तैयार करके रखा था वो डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, आपने अगर इस तरीके से सब्जी बना के ट्राई ना किया हो तो एक बार ज़रूर से बना के ट्राई करना। ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। अच्छे से हम सारे मसालों के साथ सब्जी को मिक्स कर लेंगे। अब हमें इनको पकाना है और ग्रेवी भी करनी है तो इसमें हम गर्म पानी डाल देंगे। तो सब्जी में आपको कभी भी ठंडा पानी नहीं डालना है फ्रेंड्स, गर्म पानी डालना है। अब हमें सब्जी को ढक के सात से आठ मिनट के लिए अच्छे से पकाना है। तो आलू भी पक जाएंगे और मटर भी पक जाएंगे। तो जब तक सब्जी पकती है तब तक हम आटा गूंथ के रखा था वो देख लेंगे। तो यहाँ पे हमारा आटा भी अच्छे से सॉफ्ट होके तैयार हो गया है। थोड़ा सा ऐसे हाथों में तेल लगा के एक बार और आटे को मसल लेंगे। उसके बाद हम पूरियों के साइज़ की लोइयाँ तोड़ के तैयार कर लेंगे। तो आप चाहे तो इस तरीके से एक एक पूड़ी बनाने के लिए लोइयाँ बना सकते हैं या फिर सारी ही बड़ी साइज़ की लोई करके आप एक बड़ी सी रोटी बेल के पूरियाँ कट कर सकते हैं। लेकिन हाँ, इस तरीके से करेंगे तो आपका काम है वो जल्दी बन जाता है फ्रेंड्स। और आपको ध्यान रखना है कि आपको पूड़ी है वो ज़्यादा पतली नहीं बेलनी है, थोड़ी सी इसको ठीक बेलना है। अगर आप पतली पूड़ी बेलेंगे तो जैसे ही आप तेल में डालेंगे पूड़ी है वो फट जाएगी। तो चलिए हमने सारी पूड़ियों को बेल के तैयार कर लिया है और दूसरी तरफ तेल भी हमारा गर्म होकर रेडी है। एक एक करके हम सारी पूड़ियों को इस तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो पहले आपको पूड़ी डालनी है और इस तरीके से थोड़ा सा इसको दबाते हुए इसको प्रेस करना है तो ये पूड़ी एकदम गुब्बारे की जैसे फूल जाएगी।
अगर आप बड़ी कढ़ाई ले रहे हैं तो एक साथ तीन तीन या चार चार पूड़ी भी पका सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे तीन पूड़ियों को साथ में पकाने की कोशिश की है, लेकिन एक पूड़ी नहीं फूली है। तो मैं एक एक करके ही सारी पूड़ियों को फुला लूँगी इस तरीके से। तो चलिए फिर हमने पूड़ियाँ भी अच्छे से तल के तैयार कर ली है और हमारी सब्ज़ी भी तब तक पक के तैयार हो गई है। ये देखिए तो है ना फ्रेंड्स, देख के ही आपके मुंह में भी पानी आ जाए ऐसी ये सब्ज़ी बन के तैयार हुई है। एकदम से आलू भी पक गए हैं, मटर भी पक गए हैं और टेस्टी सब्ज़ी तैयार है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप इस सब्ज़ी को बना के ज़रूर ज़रूर से ट्राई करना, ये बहुत ही टेस्टी बनती है। ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे और सब्ज़ी को हम सर्व करेंगे।
और हाँ फ्रेंड्स, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप इसको पूरी के साथ ही खा सकते हैं, आप रोटी चावल के साथ भी इस सब्ज़ी को सर्व कर सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। और हाँ, एक बार तो मेरे तरीके से बना के ट्राई कर ही लेना।
तो चले फिर हमने पूरी भी बनाई है साथ में, तो हम पूरी सब्ज़ी को सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये रेसिपी मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, आपको अगर ये रेसिपी ज़रा से भी पसंद आई है तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ रेसिपी को शेयर भी कर दीजिएगा। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके दिए गए बेल आइकन को प्रेस ज़रूर से कर लें, जिससे मेरी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे।